Welcome students, आज की हमारी जो नई वीडियो है उसके अंदर हम देखने वाले हैं next question exercise eleven point three का क्वेश्चन नंबर थ्री। ये देख रहे होंगे, हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था, आ, ये कुछ सॉल्यूशन है तो मैंने मिटाया नहीं है जानबूझ के, क्योंकि इसके अंदर इसका यूज होने वाला है। मैंने सोचा टाइम वेस्ट क्यों करना, तो जल्दी से देख लेते हैं क्वेश्चन में बोला क्या है। If the circumference of a circular sheet is one fifty four metre, उसने बता दिया है कि सर्कुलर सर्कमफ्रेंस क्या है सर्कल की एक सौ चौवन मीटर। तो हमारा जो आंसर में यहाँ पर circumference equal to two pi r होता है, तो सर्कमफ्रेंस की जगह पर मैं लिख दूंगा एक सौ चौवन मीटर। इससे मुझे क्या मिल जाएगा, रेडियस। रेडियस मुझे इससे मिल जाएगी। आइए चलते हैं, पहले देख लेते हैं। उसने बोला था फाइंड the radius. अगर ये क्वेश्चन में नहीं भी बोलता बच्चों समझो, तब भी हमें निकालना पड़ता। क्वेश्चन एट the end बोलेगा फाइंड the area. अगर एरिया निकालना है तो उसके लिए रेडियस या डायमीटर हमें चाहिए ही चाहिए। तो रेडियस हमें निकालने के लिए अगर उन्होंने सर्कमफ्रेंस दे रखा है तो हमें रेडियस तो निकालना ही पड़ेगा, चाहे वो बोले या ना बोले। अभी बोल दिया है तो इसकी वैल्यू थोड़ी कम हो जाती है, अगर नहीं बोलता तो इसकी वैल्यू थोड़ी ज्यादा हो जाती है, क्योंकि आपको अपना दिमाग लगाना है तो उसके अंदर आपको मार्क्स मिलते हैं ये फॉर्मूला लगाने के भी। चलिए अभी देख लेते हैं कैसे सॉल्व होगा ये। वन ये सिंपल इक्वेशन है, अगर दिक्कत हो तो आपको वीडियो मिल जाएगी इससे रिलेटेड भी, किस तरीके से सिंपल इक्वेशन सॉल्व करते हैं। यहाँ पर सेवन डिवाइड हो रहा है, उधर जाके मल्टीप्लाई, ये न्यूमरेटर में है तो ये दोनों डिनोमिनेटर में आ जाएंगे। तो जल्दी से हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। आ, ये टू से काट देता हूं मैं, यहाँ पे आ जाएगा इलेवन सेवेंटी सेवन आ गया, ये फिर दोबारा इलेवन सेवन, तो आंसर आया फोर्टी नाइन अपॉन टू। ये क्या है, रेडियस। अगर आप ध्यान से देखें हमारा रेडियस यहाँ पर भी क्या था, forty nine upon two metre. Make sure आप मीटर जरूर डालें। तो forty nine upon two metre आया। अब आपने एरिया निकालने के लिए बोला था एरिया पाई are square, ये मैंने वैल्यू डाली और ये मैंने सॉल्व करा, आंसर आ गया one hundred one thousand eight hundred eighty six point five metre square. तो ये आपका आंसर। कैसा लगा ये क्वेश्चन आपको समझ में आया? Because ये वर्किंग जो है वो हम पहले ही कर चुके हैं, तो मैं सीधा यहीं से यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। मैं सब क्वेश्चन में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा पहले आप खुद ट्राई करें, उसके बाद ये आंसर्स देखें। अगर, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज कर लें और आगे फॉरवर्ड जरूर करें, इससे हमें भी अप्रिशिएशन मिलता है। और अगर आपको अच्छी लग रही हो वीडियो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताएं। Thank you for watching, see you in the next video.